नमस्कार दोस्तों मैं किशनलाल आप सबका आपके अपने यूटूब चैनल आज़े किशन एजूकेशन में स्वागत करता हूं दोस्तों जल्दी से लाई हो जाओ आज सब को पता है आप सबने हमें बताया था कि आप कलाश लगाई है यानि गुनिस जनुरी से बहले हमें आर्मी का पुरा सले बस कराई है उसी टारगेट को लेकर आज मैं लाई हो आउँ तो जल्दी से सभी ग्रूप हमें सेर कर दो आज बस चुके सुबह के साथ तो आप सब को पता है अब यानि हम बात करें सोमवार से लेके सनिवार तक आपकी क्या लगेगी जैसे पर तेक सोमवार से सनिवार तक ये लाई क्लास चलेगी जिसका टाइमिंग है सुबह साथ बजे जिसका टाइम क्या है सुबह साथ बजे पर तेक दिन आपको लाई होन मैं आपको एक इसकृraelट आपको दिखा देता हूँ जिसमें यह schedule लिखा गया कि schedule क्या रहे गा किस दिन के,, किस की class होगी तो आपसे pokता है oh we тоже हुआ पिी छोण मोंत मुंत मुंत कि सब्सक्राइब के कहूंद को बात करे Abay वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों में इतना सेर करो कि सब के पास यह मतलब सेडूल पहुंच पाए कि लाइव कलास सुरू होगी आर्मी लेवल में सरो पर्थम जो कलास से सुरू कर रहे है आर्जी किसन एजुकेशन टीम तो आपको हग मनता है इस वीडियो को ला लाइक कर दो वीडियो को और सभी ग्रूपों में आपको एक मिन्ट का टाइम देता हूं सभी ग्रूपों में सेर कर दो ताकि ज्यादा ज्यादा जुड़ सके जल्दी से से अप जलो लाइव हो जाते है पहला किसन की तरफ बढ़ने जा रहे हैं इससे पहले आप सब को माल कीजिए यह लाइव होगा जवाब इसका जल्दी से काभी सारी मैं पत्री बत्से लिख रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल चलो जयंद दोस्तों जयंद सबको जयंद अब बात कर लेते हैं 4 वैं 16 का मध्यानुपात बताओ तो 4 वैं 16 मध्यानुपात की बात करें यानि आपको साइड वाले आप पता अनुपात वे यदि समानुपात लगा के लिखते हैं तो चार रंक लिखते हैं आपको पता है यहां बीच वाले अनुपात आपको ग्याद करना है मालेते क्या है वो एक्स है क्या है वो एक्स है यहां समानुपात लगा देते हैं तो यदि इसकी value आप जल्दी से गयात कर ली होगी या क्या होगा x square बराबर क्या होगा चार गुणा 16 इसका मतलब 64 और 64 का root क्या है का x square बराबर 64 इसका मतलब x बराबर कितना हैगा 8 हैगा x बराबर कितना हैगा 8 हैगा क्या आपका 8 जवाब है होता है ऊसका मध्यानुपात कितना हो गरना चाहूंगा यह 4 स्वार्ष हkiej तोному K Wash Kamamaj ч, घ्यान रखना अनुपात करें तभा आप OST Till ध्यान रखना मध्यानुपात करें तब आपका 8 होगा और माध्यानुपात करें तब आपका 8 होगा और 11 वे जोड़ो व्यार ना ये क्यूशन में एक्स्ट्रा भी आपको बता रहा हूं कई बार इस तरह क्यूशन आदमी में आ जुके चलो अगले क्यूशन को बढ़ते हैं अगला क्यूशन आपके स्क्रिम के सामने आगे जल्दी से इसका भी जवाब देने कोशिश कीजिए सोब चालिस का क्या बताना है तरती अनुपात बताओ सोब चालिस का क्या बताना है तरती अनुपात यदि आपको दो संक्या ए और बी दे रखी हो तो यदि तरती अनुपात की बात करें तो तरती अनुपात आपका क्या होता है वो द्यान रखना है तर्थ यानुपात होता है 20 स्कायर बट्टी यह होता है क्या होता है 20 स्कायर बट्टी यह होता है यह द्यान रखना है यानि दूसरे संक्या का स्कायर बट्टी यह पहले संक्या होता है तो यहां बात करें तो जल्दी से आप निकालो 40 कुणा 40 क्या करना है 40 कुणा 40 बट्टे कितना 100 जल्दी से आप जवाब दे रहे हो काफी सारे बच्चे इसका मतलब कितना या 16 है इसका जवाब क्या होगा 16 होगा तो इसका option number क्या भी right होगा चलो अगले question की तरह बढ़ते हैं तथा दोनों का संक्याओं का योग फल कितना है यानि एक संक्या दिये तीन अनुपात में एक कितनी है चार है इनका आपको क्या दे रखा है योग दे रखा है इनने अनुपातों का योग करो कितना होगा 7 अनुपातों का योग कितना होगा क्या होगी 16 होगी और 16 संख्या कहें तो आपको किस से गुणा करना पड़ेगा तीन से चार गुणा तीन करते हैं 12 तो 16 क्या 12 होगी और बड़ी संख्या की बात किये तो कितनी होगी यहां होगी 16 है तो इसका option C right होगा दोस्तों आपको वीडियो कैसा लग रहा है कॉमेंट करके भी बताएं जैंद सब को चलो अगले question करें बटते हैं अगला question बहुत ही बड़ी है देखते हैं इसका जवाब कौन देते हैं जल्दी से कोशिश किजिए life rate में इसका जवाब देने की क्या है 1170 रुपए को A, B, C में एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा चयार में बांटने पर एक का भाग बताओ जल्दी से इस question का बड़िया question नहीं आज सकता है इसा question आपके तो जवाब देने की कोशिश किजिए आपको क्या देर का है A, B, C का मान देर का अनुपात में एक बटा दो एक बटा तीन और एक बटा चयार देर का है एक बात हमेशा द्यान रखना दोस्तो जब कोई अनुपात भिन में आ जाए तो उसको शारला अनुपात हम बदलने का सिधा सा तरीका है कि बट्टे वाली संक्या देखो क्या क्या है उनका LCM लो दो तीन और चार का LCM कितना या बारा है तो सब को किसे गुणा कर दो बारा से गुणा कर दो सब को किसे गुणा कर दो बारा से गुणा कर दो इसको भी किसे बारा से और काट दो ये कटेगा कितनी बार चै बार चै बार और ये कटेगा च्यार बार और ये तीन बार इसका मतल बिलने वाले यही है ना और तीनों के वे से कुल की बात करें तो कितना है च्छार और तीन कितना होगा तेरा बराबर कितना है तेरा बराबर दिया आपको 1170 तो यदि एक बराबर आप निकालोगे तेरा का भाग दोगे तो 90 आएगा एक बराबर कितना हैगा 90 आएगा और लोग कितना हैं 540 रूपए होगा क्या होगा 540 इसका क्या होगा सभी जवाब होगा दोस्तों सब को आवाज तो के लिए रहा रही होगी जल्दी से कॉमेंट करके बता है यह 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 वाज आ रही है क्योंकि कई बार हो सकता है नेटवर्क की विजह से आवाज नहीं आए चलो दोस्तों अगले क्योशन तर बढ़ते इसका क्या जवाब होगा फान्च शाली सामने आरे के रहे है यह क्योशन बिल्कुल इंट्रेस्ट दार क्योशन है जल्दी से कीजिए क्या देर्क है 2A बराबर 3B बराबर 4C है तो ABC का अनुपात बताओ तो आप सी 10 सा दियान रखना है इस तरह के कोई विक्यू सनाए यदि आपको किसका ग्याद करना है मान लेते हैं आपको A, B और C का मान ग्याद करना है तो पहले A का ग्याद करो इसका मतलब A के उपर A वाला जो भी पता है उसके उपर क्या रख दो यानि मैंने यहाँ A वाला को छुपा लिए बचा क्या? 3 और 4 बचा कौन बचा? 3 और 4 दोनों को गुणा कर दो कितना है? 12 है 12 फिर यदि आपको B का ग्याद करना है किसका ग्याद करना है? B का इसका मतलब B वाले को छुपा लो बाकी कोन रहा? B वाले को छुपाने के बाद बाकी कोन रहा? आपको A और C के साथ कोन है? 2 और 4 है तो गुणा कर दो कितना है? 8 फिर आपको क्या करना है? C वाले को छुपा लेना है के उपर आत रख लो बाकि या उनको गुणा कर दो वी का कहीं तो वी वाले के उपर रख दो यह आपका अच्छा है और चार और तीन के आ आजाएगा आपका उत्तर आ जाएगा अगले क्यूशन तर बढ़ते हैं अगला क्यूशन आपके स्कुन के सामने आ बिलकुल आशान सा क्यूशन है यदि आप मैंतेमेटिक्स की जो कलास मेरे वर्ड के द्वारा पढ़ाएगे यह वह भी ले सकते हैं पिछे के वीडियो आप मिल जाएगी जिसमें आपको लाइव कलास पिछे भी मैंने वीडियो प्रवाइड कर रहे हैं अलांकि पिछे लाइ पिछे अब इसका अब का मतला प्रवारा वाला प्रेयो आप सह आवीं आपसन क्या रूह भीवाला मा कईवाप्सन आपका राइट होगा बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब भी दिये जल्दी से आप पहले निकालने की कोशिश कीजिए फिर मिलाई कि आप सही करें चलो अगले क्यूशन तर बढ़ते हैं अगला क्यूशन आपके स्क्रीन के सामने आ रहे क्या है चलो दोस्तों अगला कुशन आपके स्क्रीन के सामने आ गया है जो कि गूशन के है च convention के च्यार के आप अप बताए कट नहीं रहे कोई कोई कोमोनस से क्या सी सो और पचीस एक्सोपचीस कट रहे है देखो पचीस सी कट रहे है यह च्यार बार और यह पांच बार इसका मतलब कितना है चार अनुपात पांच आया और इसको भी आप काट सकते हो जैसे ये किसे कट रहा है चार से कट रहा है ये कितनी बार कटेगा चार से कटेगा आपका पांच बार और ये कितनी बार ये कटेगा आपका चार बार अब आप ये दी देखो तो सम यानी च्igkeit कर दे यानिए तो कई दोस्त सोच रहे कि यह वी सही है ऊर्य यह विथ कर्मा नुपात होता है जल्दिस कंद बढके संसरी ङागा है यदि एक प्रिख्यार्टी एक प्रिख्यार्टी एक प्रिख्या में चालीस अंक प्रप्त करता और चालीस अंकों से फेल हो जाता है यदि 8 होने के लिए 40 प्रrichshard चाहिए तो कुल अंक बताउ यादि पूना का आपको बताना है तो यदि आपको पताई कोई विद्याति 40 पराप्त किया हूँ 40 से फेल हो गया इसका मतलब पास ओने के लिए अंक कितने चाहिए अंक चाहिए 80 यानि 40 तो उसको मिले हूँ 40 से फेल हो गया पास ओने के लिए अंक तो चाहिए 80 44 his जो केंगे जल्दी से ये क्युशन थोड़ा सा ध्यान से करना है ठीक है यदि चाय के मुल्य में 10% की कमी कर दी जाए 10% की कमी कर दी जाए तो 270 रुपए में 200 ग्राम चाय क्या करीदी जा सकती है अधिक खरीदी जा सकती है तो चाई का नए और पुराना मुल्या आपको निकालाना चीए आपको ध्यान रखना है यदि पुराने मुल्या की बात करे ठोड़ा समय लिख देता हूं यह ठोड़ा लिखा तो सही तरीं केस नहीं जाएगा रुपए बट्टे मात्रा क्या होता है रुपए बट्टे मात्रा किसमें रखने केजी में और फिर क्या लिखते है गुणा कमी बट्टा क्या सुत्र होता है कमी बट्टा 100 माइनस कमी क्या करना 100 माइनस कमी इस सुत्र के माध्य में से यदि आप रुपए बट्टे मात्रा आपका 120 रुपए कितना हैगा 120 रुपए इसी तरह यदि आप बात करें नया मुले तो नया मुले का सुत्र होता है क्या होता है रुपए बटे मात्रा यह तो हो गई रुपए बटे मात्रा और फिर क्या लिखना पड़ेगा यहां लिखना पड़ेगा कमी बटे सो कमी बटे स यदि इसका भी आप value निकालोगे क्योंकि मैं थोड़ा लंबा लिख नहीं पाऊंगा यहां यदि हल करके आप निकालोगे इसका आएगा 108 तो नया और पुराणा मुल्य दोनों आपके पास आजाए आपको क्या कहा रहा है अंतर बताओ तो 120 और 108 का अंतर कितना है 12 रोपे का यानि ओप्षिन नंबर ए आपका क्या होगा राइट होगा तो आप इस तरह से जो जूस्त्र है वो ध्यान रखने ज़े हुआ इस तरह कोई भी क्यूशन आपके स्क्रिंज के सामने आ रहे हैं विल्कुल यासान सा क्यूशन है क्या क्यूशन है 800 ग्राम एक केजी का कितना प्रतिसाथ आपको बता है का आप की है एक केजी का आगे इसका मतलब आजार ग्राम बट्टे में आएगा और आच्छो के आएगा उपर आएगा और भूणा में सो क्योंगे परतिस्त में चेंज करने के लिए इस तरह की क्यूशन कई बार आज़ चुका चलो अहल करोगे यह दिया आप काट के तो आप का कितना हैगा असी परतिस्त यानि आट सो ग्राम है वो अजार ग्राम का कितना परतिस्त है असी परतिस्त है कितना असी परतिस्त है द्यान रखना इसका मतलब असी परतिस्त वाला उप्षन कौन सा है यह वाला बी वाला उप्षन क्या होगा आपका राइट होगा चलो जनवरी तक आपकी लाइव कला से चलने वाली है और जब आपके एक्जाम के पांच या दस दिन बचेगे तो आपको में एक मेटर दूँगा पीडियाप दूँगा एक सब जिसमें ये सारी क्यूशंजरों में करवा रहा हूं वो आपको मिलेंगे तो वो भी मेटर आपको ल परतिसत का लाव है आपको सिद्धे से बताए यदि लाव या अनी परतिसत निकालना हो आपको तो वो किस पे निकलती है वेसा ध्यान रखना क्राय मुले पे निकलती है क्राय मुले पे और गुणा में सो परतिसत में चेंज़ करने के लिए लगाते है और उपर लिखते है लाब यानी कितने की हुए तो यहाँ लाब यानी जो भी यहाँ क्या हुआ लाब हुए 200 रुपे का लाब हुए कितने पे हुआ है आपको पता है यहाँ 800 रुपे पे हुआ है तो 200 बटे 800 गुणा 100 यदी आप इसको काट के हैल करोगी आप मतदा प्तषी करति सब्सक्राइब चाहे कि तो एगला क्रिश्ट को बस्तों का क्रे मुले समानी क्या है यदि दो वस्तों का क्रायमुल्य समान है यदि एक पर 20% का अलाव तथा दूसरी पर 20% का अनी होती है तो पूरे सोदे में क्या होगा अब मान लेते हैं आप यह ली फैस्ट वस्त हूँ यह क्या ली फैस्ट और यह ली सेकंड क्रायमुल्य दोनों का क्या है समान है क् क्रया मुले बात कर लेते हैं एक सो पित कला आप कितने में하면 एक सो कि आनी या जदी आपका क्रया मुले समान है और समान लाव हो कहना है जम किसी क्यूस्जिन में ऐसे देता ना विक्रे मुले समाने क्या देता विक्रे मुले समाने क्या देता विक्रे मुले समाने तब आपको पता है कैसे निकालते सो गुणा एक पर क्या कर रहा है बीस का लाव एक सो बीस बटे सो और एक पर कह रहा है बीस की यानि असी बटे सो यानि क्या करते हैं इ आपने 4,3 मात्ल मात्लिब आनिए हो sixteen के लिए जवाब गल्त होगा क्यूंकि यह किस के लिए होता है!? जब विक्रे मुल्य समान की बात करे तभ यह होता है और क्रे मुल्य समान के बात करे यो इस क्विशन के लिए देखे तो नये लाब होगा नयानी होगा इस क्यूस्टन का जवाब यह होगा तो दोनों तरह कि क्यूस्टन आपको ध्यान रखने है ताकि एक्जाम में कोई सब्सक्राइब आई तो अभी कन्फियूज नहीं होना है क्राह मुले के लिए बात करे तो लाव जानी परतिशंद बताओं तो आपको अमेशा द्यान रखने येदी मुल्य दिया रखा हूँ तो लाव जानी निकलती है क्रैव मुल्य पे निकलती है जब y वश्तु ये दियो तो विक्रए वस्तुहों पर निकलते है आप देखो आपको पता है च्यार वस्तु खरीदी और उतने ही रुपय में कितनी वस्तु बेच रहा है पांच फ़ुलल क्या होगी हानी होगी क्या होगी क्या होगी ह हानी होगी यह वाला फिक्र्द आपका निकलता जो भी आपको दियान देना यह यदि वस्तो दियो तो विक्रा वस्तो यानि बेची गई वस्तो पे निकाला जाता है लाव यानि और मुले में क्राय मुले पे निकाला जाता है तो क्या कहता है पंद्रा बराबर आपको कितना दे रहा है पंद्रा बराबर आपको कितना दे रहा है पंद्रा बराबर आपको कितना दे रहा है पंद्रा बराबर पिछेतर बटे पंद्रा यानि कितना ऐगा पांच एक बराबर कितना है पांच आपको सो बराबर ग्याद करन चलो अगे लिए क्यूशन उतर बढ़ते हैं दोस्तों अगला क्यूशन आपके स्क्रीम के सामने आ रहे क्यूशन नमर 15 है जो आपका आज गांतीम क्यूशन है दोस्तों वीडियो के अच्छा लगा तो जूर बताईए और यदि अच्छा लगा अब आप सब को पता होगा कि एक दिन आपको साथ बजे लाइव क्लास लेनी है जिसमें जीक के करवाए जाएगा मेत भी करवाए जाएगा और साइंस भी करवाए जाएगा वो अलग-अलग सेडूल आपको पहले बताई दिया था मैंने चलो इस क्यूशन का जवाब देने कोशिश की यदि कि वस्तों क तो 27 रूपए में वेशने पर 10% की आनी होती है तो वस्तों का क्राय मुले बताओ आपने मान लिया क्राय मुले कितना है क्राय मुले मान लिया आपने कितना है 100 है क्राय मुले यदि मानने की बात करें तो 100 मान लिया यदि बात करें कितने की 10 क्यानी यानि 90 90 बराबर आपको यह तीन बार यानि कितना हैगा 30 ग कितना हैगा 30 गावे वाला अप्षन कुलantically आपका यानि आपका बुर। लाइक कर याप सब है बता किसे कि आप में 25 में से कितने कुर्षेवर सब्सक्राइम सब्सक्राइब साब तक आज वजह पर त 오늘 को रहिए अपको पता से लेगा कि आपका लेवल के साथ त्यार हूँ रहे चलों आज की वीडियो में इतना है थैंक यू फॉर वाचिंग